Hello friends, how are you all? Vidhik Shiksha के सेगमेंट में आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही विवादित कानून पर, जिसका शॉर्ट में नेम है AFSPA। AFSPA जैसा शब्द इसके लिए हिंदी में गढ़ा जाता है, जिसका फुल फॉर्म है armed force special power act. Hindi में इसे कहते हैं सशस्त्र बल विशेष शक्तियां अधिनियम, या इसे हिंदी में AFSPA के नाम से ज़्यादा चर्चित है, जाना जाता है। तो 1958 में भारतीय संसद ने इस कानून को लागू किया, जिसे AFSPA हम कहेंगे बार बार। ये एक फौजी कानून है जिसे डिस्टर्ब क्षेत्रों में लागू किया जाता है। यह कानून फौजी बलों को, सुरक्षा बलों को और सेना को विशेष अधिकार देता है। AFSPA को सितंबर 1958 में आसाम, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड सहित भारत के उत्तर पूर्व में लागू कर दिया गया था। इन राज्यों के समूह को सेवन सिस्टर्स के नाम से जाना जाता है। इसे भारतीय संघ से अलग पूर्वोत्तर राज्यों में हिंसा रोकने के लिए लागू किया गया था। बाद में पंजाब और चंडीगढ़ भी इस अधिनियम के दायरे में आए और यह कानून 1997 तक दोनों ही राज्य में, पंजाब और चंडीगढ़ में लागू रहा। 1997 में इस कानून को वहां समाप्त कर दिया गया। AFSPA 1990 में जम्मू कश्मीर राज्य में भी लागू कर दिया गया था। तो इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, कानून के प्रावधानों को जानें, ये जानना भी ज़रूरी है कि कौन से क्षेत्र ऐसे क्षेत्र होते हैं जहां ये कानून लागू किया जाता है। तो जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले बताया, डिस्टर्ब्ड एरिया में ये कानून लागू होता है। तो ये डिस्टर्ब एरिया क्या होते हैं ये जानिए कि ऐसे एरिया जहां धार्मिक, नस्लीय, भाषाई, क्षेत्रीय समूहों, जातियों, समुदायों, इनके बीच में मतभेद है या विवाद है, जिसके कारण वहां अशांति बनी हुई है, तो ऐसे क्षेत्र को केंद्र सरकार या राज्य सरकार डिस्टर्ब एरिया घोषित करती है। ये AFSPA एक बहुत छोटा सा कानून है जिसमें केवल 7 धाराएं हैं। राज्य सरकार या केंद्र सरकार किसी भी भारतीय क्षेत्र को डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित कर सकती है। AFSPA की धारा 3 के तहत राज्य सरकार की राय लेना जरूरी है कि क्या एक क्षेत्र डिस्टर्ब क्षेत्र है या नहीं। अगर ऐसा नहीं है तो राज्यपाल या केंद्र सरकार इसे खारिज कर सकते हैं।
AFSPA अधिनियम की धारा तीन राज्य या संघीय राज्य क्षेत्र के राज्यपाल को बजट की आधिकारिक सूचना जारी करने का अधिकार देता है, जिसके बाद उसे केंद्र के नागरिकों की सहायता करने के लिए सशस्त्र बलों को भेजने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। विशेष न्यायालय अधिनियम स्पेशल कोर्ट्स एक्ट 1976 के अनुसार एक बार यदि किसी क्षेत्र को डिस्टर्ब क्षेत्र घोषित कर दें तो उसके बाद कम से कम तीन महीने वहाँ स्पेशल फोर्स की तैनाती रहती है। ये कानून आर्म्ड फोर्सेस को कौन से स्पेशल पावर्स देता है, आइए इसे जानें। तो चेतावनी के बाद यदि कोई व्यक्ति ऐसे क्षेत्र में कानून तोड़ता है और अशांति फैलाता है तो आर्म्ड फोर्सेस के विशेष अधिकारी द्वारा आरोपी की मृत्यु हो जाने तक अपने बल का प्रयोग किया जा सकता है। मतलब उसे जान से मार सकते हैं ये लोग। अफसर किसी शेल्टर हाउस, आश्रय स्थल या ढांचे को तबाह कर सकते हैं जहां से हथियार या ऐसा कुछ असला, बारूद प्राप्त होने की संभावना है। सशस्त्र बल किसी भी संदिग्ध व्यक्ति को बिना किसी वारंट के अरेस्ट कर सकते हैं और अरेस्ट के दौरान उनके द्वारा किसी भी तरह के बल का उपयोग किया जा सकता है। आर्म्ड फोर्स के ऑफिसर्स परिवार के किसी व्यक्ति, संपत्ति, हथियार, गोला बारूद आदि को बरामद करने के लिए बिना वारंट के कहीं भी घुस सकते हैं, किसी भी जगह की तलाशी ले सकते हैं और इसके लिए ज़रूरी बल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आर्म्ड फोर्सेस के अधिकारी एक वाहन को रोककर या गैर कानूनी ढंग से जहाज पर हथियार ले जाने पर उसकी तलाशी ले सकते हैं। यदि किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है तो उसको जल्द ही पड़ोसी पुलिस स्टेशन में अपनी गिरफ्तारी के कारण के साथ उपस्थित होना होता है कि उसको क्यों गिरफ्तार किया गया है। सेना के अधिकारियों को उनके वैध कार्यों के लिए कानूनी प्रतिरक्षा दी जाती है। तो AFSPA AFSPA कानून के तहत ये कुछ विशेष अधिकार हैं जो आर्म्ड फोर्सेस को दिए गए हैं और कई बार ऐसा आरोप लगाया जाता है कि आर्म्ड फोर्सेस इन अधिकारों का गलत इस्तेमाल कर रही है। अगर आपने इरोम शर्मिला का नाम सुना है तो उन्होंने इसी कानून के तहत लंबे समय तक उपवास किया है। मई 2015 में त्रिपुरा में कानून व्यवस्था की स्थिति की संपूर्ण समीक्षा के बाद 18 वर्षों तक AFSPA इस राज्य में लगा था और इसे हटा दिया गया। अभी वर्तमान में आसाम, नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, जम्मू कश्मीर राज्य इसके दायरे में आते हैं जहां ये कानून लागू है। तो फ्रेंड्स, ये थी AFSPA कानून के बारे में बहुत नटशेल में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां। उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आपके काम की है और आप इस जानकारी से संतुष्ट हैं।
अगर आप किसी और विवादित कानून के बारे में, कानून की किसी शब्दावली के बारे में, किसी कानून की धारा के बारे में कुछ भी अगर आप जानना चाहते हैं तो मुझे सीधे कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगर आप कुछ नहीं भी जानना चाहते हैं तो भी कमेंट बॉक्स में आइए, आपका फीडबैक बड़ा महत्वपूर्ण है। बताइए कि आपको ये लेक्चर सीरीज़ कैसे लग रहे हैं। ऑडियो और वीडियो दोनों तरह के लेक्चर्स इस चैनल पर हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं समय-समय पर। तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, महत्वपूर्ण है जुड़े रहिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ इसी चैनल पर। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice time.